हेलो दोस्तों, A.K Electronic's में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि आज मैं एक PCB के बारे में बताऊंगा। जैसे कि PCB में हमारे कोई कंपोनेंट के बराबर में से जैसे हमारे print जाए रहते हैं, अगर वे उखड़ जाते हैं, जैसे कि काले पड़ जाते हैं, या उन्हें हम कैसे ठीक कर सकते हैं। अगर जैसे कि हमारे ये ये रहते हैं, हमारे कैपेसिटर हुआ या कोई भी चीज़ हुई, हमारी अठहत्तर जीरो पाँच हुई, आई सी कोई सी भी आई सी हुई, या अगर उसके बराबर में कोई कुछ कंपोनेंट लग रहे हैं print पर ही, तो उन्हें कैसे हम इन्हें ठीक कर सकते हैं। और अगर जैसे कि हमारे print फट रहे हैं, जैसे कि ये देख पा रहे होंगे आप, ये काला पड़ रहा है और फट भी रहे हैं, तो इन्हें हम कैसे ठीक कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हो ये बिल्कुल यहाँ से बर्न हो चुका है, जल चुका है बिल्कुल ही। तो इन्हें मैं आपको बताऊंगा हम इन्हें print को कैसे सही कर सकते हैं। अगर जैसे कि हमारे कहीं से ब्रेक हो गया print, उन्हें कैसे सही कर सकते हैं। तो ये वाले वायर है जो उनसे हम इन्हें सतरंगे वायर कहते हैं और रेनबो वाले, ठीक है, ये रेनबो वायर रहते हैं हमारे। तो इनमें से कोई से भी हम एक वायर ले लेंगे और जैसे कि हमारा कहीं भी print फट रहा होगा हम उसे वहाँ पर लगा लेंगे, ठीक है। तो जैसे कि हमारे print रहते हैं, हमारे जो ये print फट जाते हैं या हमारा कहीं से ज, हमारा जैसे कि कोई कंपोनेंट लग रहा है या पे वहाँ पे कैपेसिटर है या कुछ भी है, तो वहाँ पे हमारा print फट जाता है या हाई वोल्टेज के वजह से भी फट जाता है जैसे, तो उन्हें जोड़ने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, जैसे कि हमारे ये वायर है उससे हम उसे वहाँ से जंपर कर देंगे। और गाइस हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड न्यू वीडियो मिलते रहे डेली। तो ऐसी एक वायर ले लेंगे, उसे दोनों तरफ से आपको कट कर लेना होगा, छील लेना होगा, जहाँ से कि आपको सोल्डरिंग करनी है। तो मैं आपको पहले सबसे पहले आपको ये दिखा देता हूँ जहाँ से ये बंद हो रहा है हो रहा है हमारा। तो इसे print को अच्छे तरीके से सफा कर लेना होगा। थिनर की सहायता से आप कर सकते हो या आप ब्लेड की सहायता से भी इसे कर सकते हो, ठीक है। तो जैसे मैं इसे आपको दिखा रहा हूँ, सेम आपको ऐसे करना है। अगर आपका ये print जल जाता है तो किसी PCB में हमारे print जल जाते हैं, तो उस कारण हमारे सप्लाई आगे पहुंच नहीं पाती। आपको भी पता होगा कि कहीं हमारा print फट जाता है तो उसमें सप्लाई आगे नहीं पहुंचती है, उसके वजह से हमारा या तो जैसे कि हमारे फॉल्ट आने वाले, जैसे हमारे उसे ले लो होम थिएटर जो रहते हैं उसमें कैपेसिटर हमारे डाई सोल्डिंग हो जाती है, उसके वजह से भी हमारा जैसे उसमें वाइब्रेशन होती है, जैसे कि घू घू होती है, ठीक है, हमिंग की प्रॉब्लम आती है, तो उसके वजह से ही होती है ये। तो गाइस हम इसे ऐसे ठीक कर सकते हैं, जैसे कि हमारे ये रहते हैं print. अगर जैसे मैंने अभी आपको बताया था होम थिएटर में हमिंग की प्रॉब्लम, जैसे कि हमारा कैपेसिटर हुआ, कैपेसिटर वहाँ से डाई सोल्डिंग हो जाती है, तो वही इसका कारण रहता है वहाँ से, क्योंकि ज़्यादा हाई वोल्टेज आ जाती है या हमारे बेस के वजह से भी या गिर जाता है, तो उसके वजह से भी हमारे print फट जाते हैं। तो उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे कि हमारे print फट जाते हैं ये, तो उनके print का जोड़ने का तरीका यही है, जैसे कि हमारे कोई तार ले लिया या कोई बारीक तार ले लिया, अगर वहाँ पे हाई एम्पियर आ रहे हैं तो जैसे कि हमारे बारीक वाले वायर है, या तो उससे आप कर सकते हो, या अगर जैसे मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, जैसे अगर आपका ऐसे उसमें हो रहा होगा, जो उनसे ये हमारे print रहते हैं, अगर ऐसा हो रहा होगा तो आप ऐसे भी कर सकते हो, जैसे मैं करके दिखा रहा हूँ आपको। ठीक है दोस्तों तो वो छोटा मोटा तो चल जाता है, अगर कहीं बड़ा होता है तो वहाँ से आप जंपर लेके जहाँ से भी आपका टूट रहा हो या कहीं जहाँ पर भी हमारा ख़त्म हो रहा हो, वहाँ से आप उसे कर सकते हो। ठीक है तो यही है हमारे print जोड़ने का तरीका। और जैसे कि हमारे कंपोनेंट रहते हैं, कंपोनेंट को भी आप ऐसे ही जोड़ सकते हो। जैसे कंपोनेंट में हमारे डाई सोल्डिंग हो जाती है तो डाई सोल्डिंग भी आप ऐसे ही ठीक कर सकते हो। ठीक है तो ये जो से हमारे print जोड़ने का तरीका तो यही है। और मैं जैसे अभी आपको दिखाऊंगा कि हमारे कहीं से कंपोनेंट टूट जाता है तो उसे कैसे लगाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इसे दिखा देता हूँ। तो ये अच्छे तरीके से हमारा हो चुका है। ठीक है, तो ये आप ऐसे ही कर सकते हो, जैसे कि कहीं आपका बर्न हो रहा हो या कहीं से हमारा जल रहा हो, जैसे कि हमारा ये टूट रहा हो print हल्का मुल्का सा, तो आप वहाँ से उसे हल्का सा खुरच सीके और वहाँ पे आप पेस्ट लगा सकते हो और पेस्ट लगाने के बाद आपका वो सही हो जाएगा। तो जैसे मैं आपको अभी दिखाऊंगा, जैसे कि हमारे ये है, हमारे यहाँ से कुछ कंपोनेंट लग रहे हैं, तो वहाँ से वहाँ तक का आपको मैं जंपर करके दिखाऊंगा हम कैसे इसमें वायर लगा सकते हैं। ठीक है, तो हल्का सा आपको पहले जहाँ पे आपका कंपोनेंट होगा वहाँ पे आपको पेस्ट लगाना होगा हल्का हल्का सा, और वहाँ से जंपर वहाँ तक का आपको करना होगा। ठीक है, अगर कोई बड़ा होता है तो जैसे कि जंपर उसे ट्रैक कर सकते हो, वहाँ से ट्रैक उसे जंपर पे से या कंपोनेंट पे से वहाँ से ट्रैक करने के बाद आपको वहाँ पे बीप साउंड बोल जाएगा अगर कहीं से print फट रहा होगा तो। ठीक है, तो आप उसे ऐसे ही जोड़ सकते हो, कोई लंबा सा वायर ले सकते हो, या जैसे मैं आपको एग्जांपल के लिए दिखा रहा हूँ, अगर यहाँ से यहाँ तक का आपका print फट जाता है या टूट जाता है तो आप ऐसे ठीक कर सकते हो जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, तो अच्छे तरीके से आपको आयरन गर्म कर लेना होगा, उसके बाद ही आपको ये काम करना है। तो ऐसी print में आपको टाँके लगाने हैं और ऐसे ही जुड़ जाएगा वो। ठीक है, अगर आपका हाई एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है वहाँ पर, जहाँ पे हमारा, जहाँ पे भी हमारा print फट रहा है वहाँ पर, ठीक है, अगर हमारा होता है तो वहाँ पे ऐसी इससे हल्का सा मोटा ले लेना वायर जो सा वन एम एम का आता है, अगर ये भी चल जाते हैं। ठीक है, तो आप ऐसे कर सकते हो इसे ठीक, कहीं से print फट जाता है तो। तो ये अच्छे तरीका है इसका लगाने का, print का फट इससे फटते नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो मैं यही बता रहा हूँ आपको, जैसे कि हम ट्रैक करके ऐसे लगा सकते हैं print को, अगर कहीं से भी आपका फटता है print, अगर यह कंपोनेंट पे से फटता है, कंपोनेंट की लेग पे से आप print उठा सकते हो, जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया था। तो ये हमने ऐसे कर रखे हैं, कुछ मेरे पास PCB है डी डी फ्री डिश वाली, तो ये पुरानी PCB है हमारे पास, कार्ड जो रहते हैं, तो उन्हें भी आप ऐसे ही कर सकते हो print. ठीक है, तो ये बिल्कुल हमारा जल चुका था। तो आप देख सकते हो गाइस, जैसे कि हमारे यहाँ पे एम ओ वी लग रही है, एम ओ वी रहती है हमारे या पी एफ रहते हैं जो भी हमारे इसमें रहते हैं डी डी फ्री डिश वाले कार्ड में। तो वहाँ से आपको कंपोनेंट जैसे कि हमारा यहाँ पे डाई सोल्डिंग हो रही है वो बिल्कुल ही हट रहा है, वहाँ से print ही फट रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार कैमरे के पास लाकर। ठीक है गाइस, आपको दिख रहा होगा, अभी मैं थोड़ा सा इसमें फोकस करता हूँ।
तो देख सकते हो गाइस यहाँ से हमारा ये डाई सोल्डिंग हो रही है, जैसे कि आप देख सकते हो print भी फट रहा है यहाँ से। तो इसे हमें ठीक करना है। तो वो कैसा करना होगा आपको, तो यहाँ से पहले जो सा पुराना print है वहाँ से आपको हल्का सा आयरन लगाना होगा और उसे पहले print को आपको पिघला लेना होगा, ठीक है। अच्छी तरीके से लेग सफा कर लेनी है, ठीक है। तो ऐसे आपको ये करना है। तो ऐसी पहले लेग सफा कर लेनी होगी वहाँ से आपको अच्छे तरीके से, और जहाँ से हमारे ट्रैक आ रहे हैं वहाँ से खुरच लेना होगा, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। और जो भी कंपोनेंट है वहाँ से लेग मोड़ के, जो भी कंपोनेंट की चाहे प्लस हो या माइनस हो, पर वो बात का ध्यान रखना है, जैसे कि हमारे जहाँ पे भी प्लस है वहाँ प्लस का ही लगाना है और माइनस का माइनस का, ठीक है दोस्तों। तो आप ऐसे ही जैसे मैं खुरच के दिखा रहा हूँ अच्छे तरीके से सफा करके पहले वहाँ पे पेस्ट लगा लेना होगा। और जैसे मैं आपको मोड़ के दिखाऊंगा अभी आपको लेग इसकी कंपोनेंट की, तो ऐसे ही ठीक कर हो जाएगा ये। तो जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ वहाँ पे आपको सोल्डिंग कर लेनी होगी पेस्ट लगाने के बाद, ठीक है। तो ये हमारे ऐसे लग चुका है, ठीक है। तो हम इसे ऐसे ही ठीक कर सकते हैं, अगर कोई भी हमारा कंपोनेंट निकल जाता है print फटे हुए में से, तो ऐसे ही आप इसे कंपोनेंट को कर सकते हो ठीक, ठीक है दोस्तों। अगर आपकी इसमें लेग ज़्यादा लंबी हो तो, अगर नहीं है तो आप वहाँ से जंपर उठा लेना कोई सी लेग पे से, चाहे वो जहाँ से भी आपका फट रहा हो print वहाँ से, ठीक है दोस्तों। तो ऐसे ही आप इस पर सोल्डिंग कर सकते हो जैसे मैंने बताया था आपको। और फिर हम इसे ऐसे कर लेंगे जैसे कि दिखा रहा हूँ, अच्छे तरीके से सोल्डिंग, जिससे कि फिर से फटे ना, ठीक है दोस्तों। ऐसे ही आप इसे कर सकते हो। फिर दूसरा लेग जो है उसे भी अच्छी तरीके से सफा कर लेनी होगी, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे भी हमारी फट चुकी है ये लेग, इसकी print फट रहे हैं नीचे से, तो उसे भी सफा करके आपको ऐसे लगा लेना होगा अगर कहीं से print फटते हैं तो, ठीक है। तो ये ये बहुत आसान तरीका है इसका print अगर कहीं से फट जाते हैं या कंपोनेंट हमारा कहीं से हट जाता है, डाई सोल्डिंग हो जाती है, उसे आप ऐसे ठीक कर सकते हो। अगर जैसे कि हमारे print फट जाते हैं उस पर भी आप वहाँ से जंपर करके, अगर ज़्यादा लंबा है तो वहाँ से जंपर करके दूसरे उस पर लगा दो जहाँ पे भी आपका ट्रैक आ रहा होगा। अगर नहीं आ रहा है तो जैसे कि छोटा मोटा है तो उसे आप ऐसे ही कर सकते हो, जैसे मैंने पहले वाली उसमें PCB में दिखाया था आपको, ठीक है। तो ये अच्छे तरीके से हमारी सोल्डिंग हो चुकी है और फिर हमारा अच्छा वर्क करेगी ये, ठीक है दोस्तों। आप ऐसे ही कर सकते हो अगर आपके ये प्रॉब्लम आती है तो। I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।